आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जयशंकर प्रसाद की कहानी मधुआ। मधुआ कहानी है एक शराबी की, जिसे शराब पीने की लत पड़ी हुई है, किंतु वह काम धाम कुछ भी नहीं करता। बस एक जमींदार जिसका नाम सरदार सिंह है के पास चला जाता है, उसे झूठे किस्से कहानियाँ सुना सुनाकर उसका मनोरंजन करता है और बदले में जमींदार उसे शराब के लिए पैसे दे देता है। जमींदार उसे एक तरह से अपने मनोरंजन की चीज़ समझता है। लेकिन वह शराबी अपने अंदर से एक सीधा साधा अच्छा इंसान है, जिसके लिए मनुष्यता की रक्षा करना उसकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं से बहुत बड़ी है। एक गरीब बच्चे से उस शराबी की भेंट होती है और उस बच्चे की भूख उस शराबी की ज़िंदगी को पूरी तरह बदल के रख देती है। वह शराब छोड़कर कुछ काम धंधा करने के लिए निकल पड़ता है और मेहनत से कमाकर खाने में गौरव का अनुभव करने लगता है। इस कहानी में जयशंकर प्रसाद ने एक शराबी की मानवीयता और एक ज़मींदार की असंवेदनशीलता का चित्रण किया है। तो आइए पढ़ते हैं ये कहानी। आज सात दिन हो गए, पीने की कौन कहे, छुआ तक नहीं। आज सातवां दिन है सरकार। तुम झूठे हो, अभी तो तुम्हारे कपड़े से महक आ रही है। वह वह तो कई दिन हुए, सात दिन से ऊपर कई दिन हुए। अंधेरे में बोतल उड़ेलने लगा था, कपड़े पर गिर जाने से नशा भी न आया सरकार। और आपको कहने को आ, क्या क्या कहूँ, सच मानिए सात दिन, ठीक सात दिन से एक बूंद भी नहीं सरकार। ठाकुर सरदार सिंह हंसने लगे। ठाकुर सरदार सिंह का लड़का लखनऊ में पढ़ता था। ठाकुर साहब कभी कभी यहाँ आ जाते, उनको कहानियां सुनने का चस्का लगा था। खोजने पर यही शराबी मिला। वह रात को, दोपहर में, कभी कभी सवेरे भी आ धमकता। अपनी लच्छेदार कहानियां सुना सुनाकर ठाकुर का मनोविनोद करता। ठाकुर ने हंसते हुए कहा, तो आज पियोगे ना? शराबी, झूठ कैसे कहूं, आज तो जितना मिलेगा सब की सब पी जाऊंगा। सात दिन चने चबेने पर बिताए हैं सरकार। ठाकुर साहब, अद्भुत, सात दिन पेट काट कर आज अच्छा भोजन न करके तुम्हें पीने की सूझी है। शराबी, सरकार, मौज बहार की एक घड़ी एक लंबे दुखपूर्ण जीवन से अच्छी है, उसकी खुमारी में दिन काट लिए जा सकते हैं। ठाकुर साहब, अच्छा आज दिन भर तुमने क्या क्या किया? शराबी, मैंने? अच्छा सुनिए, सवेरे कुहरा पड़ता था, मेरे धुओं से कंबल सा, वह भी सूर्य के चारों ओर लिपटा था। हम दोनों मुंह छिपाए पड़े थे। ठाकुर साहब ने हंसकर कहा, अच्छा तो इसमें मुंह छिपाने का कोई कारण?
शराबी, सात दिन से एक बूंद भी गले न उतरी थी, भला मैं कैसे मुँह दिखा सकता था? और जब बारह बजे धूप निकली तो फिर लाचारी थी, उठना ही पड़ा। हाथ मुँह धोने में जो दुख हुआ, सरकार वह क्या कहने की बात है? पास में पैसे बचे थे, चना चबाने में दांत भाग रहे थे, कटकटी लग रही थी, परांठे वाले के यहाँ पहुँचा धीरे धीरे खाता रहा और अपने को सेकता भी रहा। फिर गोमती नदी के किनारे चला गया, घूमते घूमते अंधेरा हो गया, बूंदें पड़ने लगी, तब कहीं भागा और आपके पास आ गया। ठाकुर साहब अच्छा जो उस दिन तुमने गडरिये वाली कहानी सुनाई थी, जिसमें आसफ़ुद्दौला ने गडरिये की लड़की का आंचल भुने हुए भुट्टे के दानों के बदले मोतियों से भर दिया था, क्या वह सच है? शराबी, सच? अरे वह गरीब लड़की भूख से उसे चबाकर थू थू करने लगी सरकार, रोने लगी वो। ऐसी निर्दयी दिल्लगी बड़े लोग कर ही बैठते हैं। सुना है श्री रामचंद्र जी ने भी हनुमान जी के साथ कुछ ऐसा ही ठाकुर साहब बात बीच में ही काट कर ठठाकर हंसने लगे। पेट पकड़कर हँसते हँसते लोट पोट हो गए। सांस बटोरते हुए संभाल कर बोले, और बड़प्पन किसे कहते हैं? कंगाल तो कंगाल गधी लड़की, भला उसने कभी मोती देखे थे? चबाने लगी उनको। मैं सच कहता हूँ, आज तक तुमने जितनी कहानियाँ सुनाई सब में बड़ी टीस थी। शहजादों के दुखड़े, महल की अभागिनी बेगमों के निष्फल प्रेम, करुण कथा और पीड़ा से भरी हुई कहानियाँ ही तुम्हें आती है। पर ऐसी हंसाने वाली कहानी और सुनाओ तो मैं तुम्हें अपने सामने ही बढ़िया शराब पिला सकता हूँ। शराबी, सरकार, भूड़ी से सुने हुए वे नवाबी के सोने से दिल, अमीरों की रंगरेलियाँ, दुखड़े की दर्द भरी आहें, रंग महलों में घुट घुट कर मरने वाली बेगमें अपने आप सिर में चक्कर काटती रहती है। मैं उनकी पीड़ा से रोने लगता हूँ। अमीर कंगाल हो जाते हैं, बड़ों बड़ों के घमंड चूर होकर धूल में मिल जाते हैं। तब भी दुनिया बड़ी पागल है सरकार, मैं उसके पागलपन को बुलाने के लिए ही शराब पीने लगता हूँ, नहीं तो यह बुरी बला कौन अपने गले लगाता सरकार। ठाकुर साहब ऊँघने लगे थे। अंगीठी में कोयला दहक रहा था। शराबी सर्दी से ठिठुरा जा रहा था। वह हाथ सेंकने लगा। सहसा नींद से चौंक कर ठाकुर साहब ने कहा, अच्छा जाओ, मुझे नींद आ रही है। वह देखो एक रुपया पड़ा है वहां, उठा लो, लल्लू को भेजते जाना। शराबी रुपया उठाकर धीरे से खिसका। लल्लू ठाकुर साहब का जमादार था। उसे खोजते हुए जब वह फाटक पर ही बगल वाली कोठरी के पास पहुँचा तो उसे सुकुमार कंठ से किसी के रोने का शब्द सुनाई पड़ा। वह खड़ा होकर सुनने लगा।
तो सुअर रोता क्यों है? कुंवर साहब ने दो लातें ही तो लगाई है, कुछ गोली तो नहीं मार दी? कर्कश स्वर में लल्लू बोल जा, बोल रहा था। किंतु उत्तर में सिसकियों के साथ एकाध हिचकी सुनाई पड़ जाती थी। वह बालक लगातार रो रहा था। अब और भी कठोरता से लल्लू ने कहा, मधुआ, जा, सो जा, नखरा न कर, नहीं तो उठा, उठूँगा तो खाल उधेड़ दूँगा, समझा ना? शराबी चुपचाप सुन रहा था। बालक की सिसकियाँ बढ़ने लगी थी। फिर उसे सुनाई पड़ा, ले, भागता है कि नहीं? क्यों मार खाने पर तुला हुआ है? भयभीत बालक बाहर चला आ रहा था। शराबी ने उसके छोटे से सुंदर गोरे मुँह को देखा। आँसू की बूंदें ढुलक रही थी। बड़े दुलार से उसका मुँह पोंछते हुए उसे लेकर वह फाटक से बाहर चला आया। दस बज रहे थे। कड़ाके की सर्दी थी। दोनों चुपचाप चलने लगे। शराबी की मौन सहानुभूति को उस छोटे से सरल हृदय बालक ने स्वीकार कर लिया था। वह चुप हो गया था। अभी वह एक तंग गली पर रुका ही था कि बालक के फिर से रोने की आहट होने लगी। शराबी झिड़क कर बोल उठा, अब रोता क्यों है रे छोकरे? वह वह बच्चा बोला, मैंने दिन भर से कुछ भी नहीं खाया। शराबी कहने लगा, कुछ खाया नहीं? इतने बड़े अमीर के यहाँ रहता है और दिन भर तुझे खाने को नहीं मिला? बालक कहने लगा, यही तो मैं कहने गया था जमादार के पास। मार तो रोज ही खाता हूँ, आज तो खाना भी नहीं मिला। कुंवर साहब का ओवरकोट लिए खेल में दिन भर उनके साथ रहा। सात बजे लौटा तो और भी नौ बजे तक कुछ काम करना पड़ा। आटा रख नहीं सका था, रोटी बनती तो कैसे? जमादार से कहने गया था। भूख की बात कहते कहते बालक के ऊपर उसकी दीनता और भूख ने एक साथ ही जैसे आक्रमण कर दिया था। वह फिर से रोने लगा। शराबी उसका हाथ पकड़कर घसीटता हुआ गली में ले चला। एक गंदी कोठरी का दरवाज़ा ढकेल कर बालक को लिए हुए वह भीतर पहुँचा। टटोलते हुए सलाई से मिट्टी की डिबरी चलाकर वह फटे कंबल के नीचे से कुछ खोजने लगा। एक परांठे का टुकड़ा मिला। शराबी उसे बालक के हाथ में देकर बोला, जब तक तू इसे चबा, मैं तेरा पेट भरने के लिए कुछ और ले आता हूँ। सुनता है रे छोकरे, रोना मत, रोएगा तो खूब पिटूँगा, मुझे रोने से बड़ा बेर है, पाजी कहीं का, मुझे भी रुलाएगा। शराबी गली के बाहर आ गया। उसके हाथ में एक रुपया था। वह सोचने लगा, क्या लूँ, क्या नहीं लूँ। बारह आने का एक दसी देसी अद्दा और दो आने की चाय। नहीं नहीं, दो आने की पकौड़ी ले लेता हूँ। नहीं, आलू मटर कैसा रहेगा? अच्छा सही, चार आने का मांस तो ले ही लूँ, पर यह छोकरा, इसका पेट भी तो भरना पड़ेगा, यह कितना खाएगा, क्या खाएगा? और आज तक तो कभी मैंने दूसरों के खाने का सोच किया ही नहीं, तो क्या ले चलूं? पहले एक अद्दा तो ले ही लूँ। इतना सोचते सोचते उसकी आँखों पर बिजली के प्रकाश की झलक पड़ी।
उसने अपने को मिठाई की दुकान पर खड़ा पाया। वह शराब का अद्दा लेना भूलकर मिठाई पूरी खरीदने लगा। नमकीन लेना भी ना भूला। पूरा एक रुपए का सामान लेकर ही वह दुकान से हटा। जल्द पहुँचने के लिए एक तरह से दौड़ने लगा। अपनी कोठरी में पहुंचकर उसने दोनों की पात बालक के सामने सजा दी। मिठाई की सुगंध से बालक के गले में एक तरावट पहुँची। वह मुस्कुराने लगा। शराबी ने मिट्टी की गगरी से पानी उड़ेलते हुए कहा, नटखट कहीं का हंसता है, सौंधी बास नाक में पहुँची ना, ले खूब ठूंस कर खा, और रोया तो पिटेगा। उसके बाद दोनों ने बहुत दिन पर मिलने वाले मित्रों की तरह बैठकर भर पेट खाया। सीली जगह में सोते हुए बालक ने शराबी का पुराना बड़ा कोट ओढ़ लिया था। जब उसे वहीं नींद आ गई तो शराबी भी कंबल तानकर बड़बड़ाने लगा। सोचा था आज सात दिन में भर पेट पीकर सोऊँगा, लेकिन वह छोटा सा रोना पाजी न जाने कहाँ से आ धमका। एक चिंतापूर्ण आलोक में आज पहले पहल शराबी ने आँख खोलकर कोठरी में बिखरी हुई दारिद्र्य की विभूति को देखकर और देखा घुटनों से ठुड्डी लगाए उस निरीह बालक को सोते हुए। उसने तिल मिलाकर मन ही मन प्रश्न किया, किसने ऐसे सुकुमार फूलों को कष्ट देने के लिए निर्दयता की सृष्टि की? आहरी नियति, तब इसको लेकर मुझे घर बारी बनना पड़ेगा क्या? दुर्भाग्य, जिसे मैंने कभी सोचा भी न था। मेरी इतनी माया ममता जिस पर अब तक केवल बोतल का ही अधिकार था, इसका पक्ष क्यों लेने लगी? इस छोटे से पाजी ने मेरे जीवन के लिए कौन सा मायाजाल रचने का बीड़ा उठाया है? अब क्या करूँ? कोई काम करूँ? कैसे दोनों का पेट भरेगा? नहीं, भगा दूँगा इसे। आँख तो खोले। बालक अंगड़ाई ले रहा था। वह उठ बैठा। शराबी ने कहा, ले उठ, कुछ खा ले, अभी रात का बचा हुआ है और अपना रास्ता देख। वैसे तेरा नाम क्या है? बालक ने सहज हँसी हंसकर कहा, मधुआ। बालक, भला हाथ मुँह भी न धूं, सीधा खाने ही लगूं और जाऊँगा कहाँ? आह, कहाँ बताऊँ इसे कि कहाँ जाए? कह देता हूँ कि भाड़ में जा। किंतु वह आज तक दुख की भट्टी में ही तो जलता आ रहा है। वह चुपचाप घर से झल्लाकर सोचता हुआ निकला, ले पाजी, अब यहाँ लौटूँगा ही नहीं, तू ही इस कोठरी में रह ले। शराबी घर से निकल गया। गोमती किनारे पहुँचने पर उसे स्मरण हुआ कि वह कितनी ही बातें सोचता आ रहा था, पर कुछ भी सोच न पाया। हाथ मुँह धोने में लगा। उजली हुई धूप निकल आई थी। वह चुपचाप गोमती की धारा को देख रहा था। धूप की गर्मी से सुखी होकर वह चिंता भुलाने का प्रयत्न कर रहा था कि किसी ने पुकारा, कि किसी ने पुकारा, भले आदमी, कहाँ रहे इतने दिन? सालों पर दिखाई पड़े, तुमको खोजते खोजते मैं थक गया। शराबी ने चौंक कर देखा, वह कोई जान पहचान का तो मालूम होता था, पर कौन है यह ठीक ठाक न जान पाया। उसने फिर पुकारा, तुम ही से कह रहा हूँ, सुनते हो? उठा ले जाओ अपनी सान धरने की कल, नहीं तो सड़क पर फेंक दूँगा। एक ही कोठरी है जिसका मैं दो रुपया किराया देता हूँ और उसमें मेरा अपना रखने के लिए कुछ जगह ही नहीं है। सान धरने की कल एक तरह का पत्थर होता है, एक तरह की मशीन होती है जिस पर चाकू, तलवार, कैंची आदि की धार तेज की जाती है। ठीक है, तो वो यही कह रहा है कि अपनी सान धरने की कल उठा ले जाओ मेरी कोठरी से। उस कोठरी के दो रुपए किराया देता हूँ मैं और उसमें मेरा अपना रखने के लिए कुछ भी नहीं है। ओहो राम जी तुम हो, भाई मैं तो भूल ही गया था, तो चलो आज ही उसे उठा लाता हूँ। कहते हुए शराबी ने सोचा, यह सही हुआ, उसी को बेचकर कुछ दिनों तक काम चल जाएगा। गोमती में नहाकर रामजी उसका साथी पास ही अपने घर पर पहुँचा। शराबी को मशीन देते हुए उसने कहा, ले जाओ, किसी तरह मेरा इससे पिंड छूटे। बहुत दिनों पर आज शराबी को मशीन ढोनी पड़ी। किसी तरह अपनी कोठरी में पहुंचकर उसने देखा कि बालक चुपचाप बैठा है। बड़बड़ाते हुए उसने पूछा, क्यों रे, तूने कुछ खा लिया कि नहीं? भर पेट खा चुका हूँ और वह देखो तुम्हारे लिए भी रख दिया है, कहकर उसने अपनी मधुर हँसी से उस रूखी कोठरी को तर कर दिया। शराबी एक क्षण भर चुप रहा, फिर चुपचाप जल पान करने लगा। मन ही मन सोचने सोच रहा था, यह भाग्य का संकेत तो नहीं, यह भाग्य का संकेत ही है। चलो फिर कल लेकर सान देने का काम शुरू करूँ, दोनों का पेट भरेगा। वही पुराना चरखा फिर सिर पर आ पड़ा, नहीं तो दो बात किस्सा कहानियाँ इधर उधर की कहकर अपना काम चला लेता था। फिर अब तो बिना कुछ किए घर नहीं चलने वाला। जल पीकर बोला, क्यों रे मधुआ, अब तू कहाँ जाएगा? मधुआ, कहीं नहीं। यह लो, तो फिर क्या यहाँ मेरे पास जमा गड़ी है कि मैं उसे खोद खोद कर तुझे रोज मिठाई खिलाता रहूँगा? तब हमें कोई काम करना चाहिए। तू और काम करेगा? मधुआ कहता है, आप जो कहो। शराबी, अच्छा तो आज से मेरे साथ साथ घूमना पड़ेगा। यह मशीन तेरे लिए लाया हूँ, चल आज से तुझे सान देना सिखाऊँगा। कहाँ रहूँगा इसका कोई ठिकाना नहीं है, पेड़ के नीचे भी रात बिता सकता हूँ। मधुआ, कहीं भी रह सकूँगा पर उस ठाकुर की नौकरी न कर पाऊँगा। शराबी ने एक बार स्थिर दृष्टि से उस बालक को देखा। बालक की आँखें दृढ़ निश्चय की सौगंध खा रही थीं। शराबी ने मन ही मन कहा, बैठे बिठाए यह हत्या कहाँ से लगी? अब तो शराब न पीने की मुझे भी सौगंध लेनी पड़ेगी। वह साथ ले जाने वाली वस्तुओं को बटोरने लगा।
एक गट्ठर का और दूसरा मशीन का, दो बोझ हुए। शराबी ने उससे पूछा, तू किसे उठाएगा? मधुआ, जिसे आप कहो। शराबी अच्छा तेरा बाप जो मुझको पकड़े तो? मधुआ, कोई नहीं पकड़ेगा, चलो भी, मेरे बाप कब के मर गए। शराबी आश्चर्य से उसका मुँह देखता हुआ मशीन उठाकर खड़ा हो गया। बालक ने गठरी लाद ली, दोनों कोठरी छोड़कर चल पड़े।